ऑल राइट, तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल डीएसी ने प्रोजेक्ट 75 india के तहत इंडिजिनस डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग को बूस्ट करने के लिए और सबमरीन बनाने के लिए प्रपोजल को पास कर दिया है। ठीक है, स्ट्रेटजिक पार्टनरशिप के तहत होगा, यानी कि अलग अलग कंपनीज, अलग अलग टेक्नोलॉजी प्रोवाइडर, कैपिटल प्रोवाइडर जो है इसमें एंगेज होंगे। ठीक है, जैसे Mazagon Dock Ship Builders Limited MDL है, लार्सन एंड टुब्रो है। ठीक, तो बेसिकली क्या है कि दो तीन चीज़ें इसमें हम लोग देख लेते हैं। पहला तो ये है कि ये प्रोजेक्ट जो है 2007 में अप्रूव हो गया था, बट दो, मतलब 2019 तक ये बैक बर्नर पर ही था, मतलब कि इसमें कुछ खास डेवलपमेंट नहीं हुआ। ठीक है, अब सबसे पहले ये देखते हैं कि डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल को चेयर कौन करता है। तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल को चेयर डिफेंस मिनिस्टर करते हैं, प्राइम मिनिस्टर नहीं करते, होम होम मिनिस्टर नहीं करते, डिफेंस मिनिस्टर करते हैं। डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल का काम क्या होता है? डिफेंस रिलेटेड जो भी एक्विजिशन करना है उस पर डिसीजंस देना है, उस पर पॉलिसीज को अप्रूव करना है, है ना। तो प्रोजेक्ट 75 india के तहत पहली बार पहली बार first time strategic partnership model पे काम किया जा रहा है, फर्स्ट टाइम। ठीक है, और इसमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम बनाया जाएगा। एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम क्या होता है? तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि देखिए, सबमरीन जो होता है वो वाटर के नीचे ट्रैवल करता है। ठीक है, तो उसको डिटेक्ट करना मुश्किल होता है और उस पर अगर डिटेक्ट कर लिया तो अटैक करना मुश्किल होता है, फिर उसको सबमरीन को सबमरीन से ही अटैक करना होता है। ठीक है, तो सबमरीन चलेगा कैसे? हवा पे पानी पे तो ऐसे चलेगा नहीं। सबमरीन को चलने के लिए पावर चाहिए, तो पावर कहाँ से आता है? तो अभी जैसे डीजल इलेक्ट्रिक यूज किया जाता है, ठीक है, डीजल से, डीजल इंजन से पहले इलेक्ट्रिसिटी जनरेट किया जाता है, उससे बैटरी को चार्ज किया जाता है, फिर बैटरी से सबमरीन चलता है। लेकिन डीजल इंजन को चलने के लिए एयर का जरूरत होता है। ठीक है, तो इसलिए सबमरीन को वाटर सरफेस पे आना पड़ता है, इसलिए सबमरीन को वाटर सरफेस पे आना पड़ता है। सरफेस के पास आके जो सी सरफेस के ऊपर का जो एयर है उसको सक किया जाता है और उससे फिर डीजल इंजन जो है वो चलता है, स्टार्ट होता है और उसके बाद उससे बैटरी चार्ज होती है। जब बैटरी पूरा फुल चार्ज हो जाता है तो सबमरीन वापस जो है समंदर के अंदर चला जाता है। ठीक है, सिंक करता है और ट्रेवल करता है जब तक कि बैटरी उसका चार्ज है। तो इससे प्रॉब्लम क्या है? इससे प्रॉब्लम ये होता है कि बार बार उसे सरफेस पे आना पड़ता है एक रेगुलर इंटरवल पे। अब बार बार जब आप सरफेस पे आइएगा तो जो विरोधी गैंग है, जो दूसरा गैंगस्टर है, वो आपको डिटेक्ट कर लेगा और फिर गैंग वार शुरू हो जाएगा, है ना। मतलब आसानी से डिटेक्ट किया जा सकता है, फिर उस पर अटैक किया जा सकता है, उसको डिस्ट्रॉय किया जा सकता है। तो इसलिए air independent propulsion system develop करने की जरूरत है ताकि आपका जो सिक्योरिटी इंफ्रास्ट्रक्चर है वो इनविंसिबल हो जाए। ठीक है, तो अब एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम क्या होगा? तो nuclear powered submarine होगा। तो न्यूक्लियर पावर जो है वो छोटा सा न्यूक्लियर प्लांट सबमरीन में ही रहेगा, उसको एयर का जरूरत ही नहीं है। वो रेगुलर इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर रहा है, रेगुलर पावर जनरेट कर रहा है, सबमरीन उसी से ट्रेवल कर रहा है। ठीक है, तो ये है एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्सन सिस्टम का पूरा हिसाब किताब। मेक इन INDIA project जो है उसको तो बूस्ट करेगा ही करेगा। कहीं पर भी एग्जाम्पल देना है तो p75 india का आप एग्जाम्पल दे सकते हैं। ठीक है, हमारा इंपोर्ट पर डिपेंडेंसी कम हो जाएगा। अभी क्या है, हमारा जो आईएनएस चक्र था ठीक है, वो भी न्यूक्लियरी पावर्ड था, लेकिन वो रसिया से 10 साल के लिए लीज पे लिया गया था, तो उसका लीज अभी खत्म होने जा रहा है। ठीक है, तो अभी india के पास सिर्फ एक आईएनएस अरिहंत है जो कि nuclear power, nuclear powered ballistic missile submarine है, जिसको कि सरफेस पर नहीं आना पड़ता है। इसके अलावा आईएनएस अरिघात है, आईएनएस अरिघात जो है वो अभी कमीशन नहीं किया गया है, जब कमीशन हो जाएगा तब उसको भी काउंट किया जाएगा। तो फिलहाल तो सिर्फ हमारे पास क्या है, आईएनएस अरिहंत। ठीक है, इसके अलावा एक ये इंपॉर्टेंट देख लेते हैं कि p75 india, ये जो है p75 india जो है वो p75 project के का सक्सेसर एक तरह से। p75 project के तहत अगर याद होगा तो INS Kalvari, INS Karanj, INS Khanderi, Scorpene class जो डीजल इलेक्ट्रिक, अ, सबमरीन बनाया गया था, ठीक है, फ्रांस के साथ कोलैबोरेशन करके, तो उसी का सक्सेसर एक तरह से कह सकते हैं कि p75 india है, p75 india project. अब ये इसमें कंफ्यूज नहीं करना कि p75 india project जो है वो स्कॉर्पियन क्लास बनाएगा, नहीं, p75 india अलग है, p75 project अलग था। p75 के तहत Scorpene class, 6 Scorpene class diesel electric submarine बनाया गया था, जैसे आईएनएस कलवरी, करंज, खांडेरी। ठीक है, तो ये था पूरा इसका स्टोरी। Thank you.